नमस्ते मेरी पूरी यूट्यूब फैमिली। आज हमने बनाया है besan ka dhokla. और ये ढोकला यकीन मानिए इतना स्पंजी, इतना जालीदार, इतना अच्छा बन के तैयार हुआ जैसे हम मार्केट में खाते हैं ना, सेम वैसा ही। जिसने खा रखा है ना, सबने यही कहा कि सेम मार्केट जैसा लगा। तो इसको बनाना बिल्कुल आसान है, तो चलो इसे बना लेते हैं। अगर पसंद आता है आपको तो ये वीडियो लाइक और शेयर करना और चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही देना। हमने यहाँ पे एक कटोरी लिया है बेसन और एक ही कटोरी हम लेंगे दही और पानी को मिला के। तो देखिए दही हमारी आधी है तो इतना ही हम पानी लेंगे, दोनों को मिला लेंगे अच्छे से। दही और पानी एक साथ एक जैसा हो जाए, थोड़ा सा फेंट ले इसको। तो फिर हमने इसको डालना है बेसन के अंदर। बस अब क्या, इसको बेसन को ना अच्छे से मिक्स करना है दही के साथ। इतना अच्छा, इतना हल्का सा बना देना है इस दही को ऐसे फेंटते फेंटते। देखिए लगातार मैं इसको चलाती रहूँगी। बहुत आसान है इसको बनाना, जिसने भी देख लिया ना, जिसको भी आता है समझ में, वो तो बिल्कुल बना लेगा। और बना के खुद पे इतना यकीन करेगा कि हम तो दोबारा भी ऐसा कभी भी बना के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने क्या किया, बेसन और दही को तो मिला दिया, फिर इसमें चुटकी भर डालना है दही, आधी चम्मच से भी कम है। नमक डालना है स्वाद अनुसार डाल ले। हल्दी यहाँ पे ध्यान से चुटकी भर ही डालें, क्योंकि क्या है अगर हम हल्दी को ज़्यादा डालेंगे ना तो जो ढोकले का जो कलर है वो नहीं आएगा, लाल लाल सा हो जाएगा। मार्केट में देखिए एकदम पीला पीला सा दिखता ना, कितना अच्छा लगता है, इसी कारण से। तो यहाँ पे हमने इसको 10 मिनट के लिए ढक के रखा था। अब देखिए अच्छे से ना बेसन ये और भी अच्छा हो चुका है, एकदम हल्का सा। इसको एक बार फिर से हम ऐसे मिक्स कर लेंगे। तो अब हमने इसमें डालना है एक चम्मच चीनी। हम डालते नहीं है, मतलब कि हमने ये देसी खांड है उसकी एक चम्मच डाल दी है। इसको मिला लेंगे। चीनी हम घर पे ही नहीं रखते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने लिया बेकिंग पाउडर, तो इसको भी आधा ही है, इसको भी डाल देते हैं। इसको मिला लेंगे हम। तो इसको भी मिला लिया है। अब इसमें डालना है हमने यहाँ पे थोड़ा सा बेकिंग सोडा, ये देखिए। तो ये भी ऐसे डालने के बाद हम तुरंत मिला लेंगे। अब ये है इनो, एक चम्मच से कम है, देख सकते हो। तो इसको मिलाएंगे थोड़ा सा पानी डाल के।
थोड़ा सा पानी डाला, देखिए। अब इसको बहुत ही हल्के हाथों से मिलाना है एकदम। ये देखिए झाग से उठ जाएँगे इसमें, एकदम हल्का सा हो जाएगा, ये देख सकते हो। तो इससे पहले आप एक थाली तैयार करके रखें जिसको घी से ग्रीस कर किया हो। और गैस पे क्या है, कढ़ाई में पानी गर्म होना चाहिए, ये सभी चीज़ें होने से पहले। तो यहाँ पे फटाफट से थाली में हम निकाल देते हैं इसको, ज़्यादा देर ऐसे रखना नहीं है तैयार करने के बाद। तो यहाँ पे देखिए थाली में अच्छे से डाल दिया है। थोड़ा सा थाली में स्पेस है ऊपर, क्योंकि ये है ना जब फूल के ऊपर भी आएगा तो इतना तो स्पेस इसमें रहना चाहिए। तो इसको थोड़ा सा डैप टैप कर दिया है। देखिए कढ़ाई में ना पानी गर्म हो चुका है, थोड़ा सा गैस मैंने स्लो करी है ताकि मैं प्लेट को अच्छे से रख सकूँ। और अब मैंने गैस को कर दिया है मीडियम पे, ढक देंगे। पंद्रह मिनट के बाद मैं इसको दोबारा चेक करूँगी कि देख सकते हो मैं चेक कर रही हूँ पंद्रह मिनट, और अब ये बिल्कुल हो चुका। लेकिन फिर भी मैं इसको ना एक डेढ़ मिनट के लिए और ऐसे ही रख के रखूँगी, तब आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए एक डेढ़ मिनट के बाद मैंने दोबारा देखा ना तो अच्छे से तैयार हुआ था। इसको ठंडा करेंगे हम, तभी हम इसको निकाल लेंगे, काटेंगे इसको। तो ये देखिए कितने अच्छे से इसके अंदर ना जाली सी बनी हुई है, देख सकते हो। बहुत ही अच्छा बन के तैयार हुआ। जिसने भी खाया ना सबने यही तारीफ करी कि सेम मार्केट जैसा बना के तुमने तैयार किया। तो यहाँ पे देखिए चक्कू से हम इसको कट लगाएंगे, तो कितनी आसानी से कट रहा है। तो ये देख सकते हो ऐसे ही कटेगा। अगर हमारा जो ढोकला अच्छे से बनके तैयार हुआ होगा तो एकदम अच्छे से कटेगा, बिखरेगा नहीं ये। लेकिन इसको ठंडा होने के बाद ही काटे। तो इसको दोनों साइड से काट लेते हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे से कट चुका है, मैंने निकाल भी दिया है। और अब ये देखिए बाकी का भी आपको दिखा रही हूँ कितने अच्छे से, कोई ऐसा इसमें टूटा नहीं है कोई भी ढोकला और ना ही कोई बिखरा है, इतने अच्छे से तैयार हुआ। ये देख सकते हो आपके सामने है जो कुछ है, ये देखिए। तो अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आ गई है, ढोकला बनाने की ये रेसिपी पसंद आई है दोस्तों, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट तो ज़रूर करना कि कैसा बना है। अगर आप भी ऐसे ही बनाते हो सेम तो बहुत अच्छा। तो अगर आप का ढोकला बनता नहीं है तो आप ये वीडियो भी देख सकते हैं, ऐसे ही बनेगा जैसे हमारा बना है एकदम। देखिए जालीदार कितना स्पंजी है, देख सकते हो। ये देखिए जाली इसके अंदर कितने अच्छे से तैयार हुई है। तो ये तो हमारा बनके तैयार हुआ है, ऐसा तो इसको हम खा नहीं सकते, इसके लिए बनाएंगे पानी वाला तड़का। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा सरसों के तेल को अच्छे से गर्म किया है। हमने आधी चम्मच डाल दिया है इसमें, जो काली वाली सरसों होती है ना मोटी, वो डाल दी। तो इसमें हमने कड़ी पत्ता डाल दिया है। दोनों चीज़ों को अच्छे से होने देंगे, पहले इसमें तड़कने देंगे। फिर हम इसमें कटी हुई तीन चार हरी मिर्च डालेंगे, लंबे साइज़ में काट ली है। तो ये भी हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे, देखिए, थोड़ी सी चुटकी भर हींग। अगर आपको पसंद है तो ज़रूर डालें, इससे और भी टेस्ट आता है ढोकला खाने में। तो थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें हैं जो देख के डालनी है और इन्हीं से जो टेस्ट आएगा इस तड़के का गजब आएगा एकदम। तो यहाँ पे हमने एक कप पानी डाल दिया है। तो यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से इस तड़के में ना एकदम अच्छे से खुशबू भी आई है। आधा नींबू डाल देंगे, निचोड़ लेंगे। एकदम ये ना कि थोड़ा सा खट्टा मीठा सा पानी हो जाए अच्छा लगेगा। तो ये देख सकते हो मैंने फिर से चीनी डाल दी है मतलब चीनी का जो पाउडर हमारे पास वो डाल दिया है। ज़्यादा मीठा नहीं बनाया है हमने इसको मतलब ठीक बनाया है कि सब खा सके। तो थोड़े सा हमने नमक डाल दिया है, स्वाद अनुसार आप नमक डाल लें। और इस, इन सबको थोड़ा सा एक हल्का सा अच्छा सा उबाल आने देंगे। पानी है ना, एक ये देखिए उबल चुका है ना तो बस इसको अब बंद करेंगे और ढोकले के ऊपर इसे डाल देते हैं। तो ये देखिए हमारा जो ढोकला है ना, कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। आप देख सकते हो इस ढोकले का जो कलर भी सेम वैसा ही है जो मार्केट में आता है। कोई इसमें अगर हल्दी हम ज़्यादा डालते तो थोड़ा लाल लाल सा हो जाता, तो ऐसा नहीं किया। तो हमने देख के इसमें चुटकी भर हल्दी डाली थी, उससे कलर हमारा वैसा ही बना रहा ढोकले का। तो यहाँ पे हमारा जो ढोकला बिल्कुल खाने के लिए अब तैयार है, देख सकते हो इसे। तो आप एक बार ऐसे ज़रूर ट्राई करें, बड़ा आसान है इसको बनाना। तो अगर आपको पसंद आ गया है हमारा ये ढोकले बनाने की रेसिपी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और अपने परिवार को खिलाएं, आप खाएं और फिर बताएं कि हमारी जो रेसिपी है कैसी लगी। तो एक बार ट्राई।